Sandeep Maheshwari one of the richest YouTuber in India. आप में से कई लोग इनको youtube channel के नाम से जानते हैं या फिर उनके फ्री का जो सेमिनार होता है उसकी वजह से जानते होंगे। बट द क्वेश्चन इज कि sandeep maheshwari सर का चैनल monetize तक नहीं है, मतलब उनके चैनल पर कोई भी ऐड नहीं आती है और ना ही वो अपने चैनल पर कोई स्पॉन्सरशिप करते हैं, लेकिन फिर भी वो इंडिया का top YouTuber like Carry Minati, Ashish Chanchlani, technical Guruji, ये सब मैटर नहीं करता है। पर यहाँ पे सवाल ये आता है कि आखिर sandeep maheshwari बिना गूगल एडसेंस और स्पॉन्सरशिप किए बिना इतना ज्यादा अर्निंग कैसे करते हैं, जबकि बाकी सारे यूट्यूबर्स का main source of income YouTube है, लेकिन sandeep maheshwari इसके बिल्कुल अपोजिट हैं। इस वीडियो में हम sandeep maheshwari की पूरी business strategy को डिटेल में डिस्कस करूंगा और वीडियो के एंड में यह भी बताऊंगा कि वो अपने फ्री के सेमिनार से उन्हें कितना ज्यादा फायदा हो रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं sandeep maheshwari की फुल business strategy को। sandeep maheshwari जो कि बहुत ही बड़े मोटिवेशन स्पीकर के नाम से जाने जाते हैं, पर एक्चुअल में उनका खुद का एक बिजनेस है जिसका नाम है imagesbazaar. जी हाँ गाइस, sandeep maheshwari प्रोफेशन से एक फोटोग्राफर भी है। उन्होंने 122 मॉडल्स को 11 घंटे में 10,000 से भी ज्यादा फोटो क्लिक कर दी थी, जो कि वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। इसके बाद से ही उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ही ज्यादा बढ़ गई imagesbazaar की दुनिया में। इसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। इनकी ये बिजनेस बहुत ही सक्सेसफुल था। जब 2002 के समय इनकी कंपनी का रेवेन्यू 30 करोड़ था, पर अगले 3-4 सालों में ही इनकी रेवेन्यू बढ़कर 100 करोड़ क्रॉस कर गई। एंड आपके भी मन में सवाल आ रहा होगा कि imagesbazaar आखिर है क्या। आप बात करते हैं कि imagesbazaar क्या है। आप में से कई लोगों को ये बात पता होगी जो संदीप सर का वीडियो देखते हैं या उनके सेमिनार में गए होंगे उनको तो पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता है उनको बता दूं कि imagesbazaar एक वेबसाइट है और sandeep maheshwari का एक्चुअल में वो ब्रांड है। तो चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई शॉप या कंपनी है और आप अपने प्रोडक्ट को और ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए आप श्योरली कि आप एडवर्टाइजमेंट करेंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आपकी प्रोडक्ट को पहुंचाया जा सके। अब यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट करने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी एक परफेक्ट इमेज की, ताकि वो लोगों का ध्यान ज्यादा से ज्यादा आकर्षित कर सके। तो sandeep maheshwari यही करते हैं, वो सही डायरेक्शन में इमेज को पिक करके अपने वेबसाइट पर अपलोड कर देते हैं ताकि बड़े-बड़े कंपनी जिनको एक्चुअली में वो इमेज की जरूरत होती है वो इनके वेबसाइट से परचेज करते हैं और इनको प्रॉफिट होता है। आप इसको स्टॉक इमेजेस भी बोल सकते हैं, लाइक शटर स्टॉक, पिक्साबे जैसा, जहां पर ढेर सारी अच्छी क्वालिटी की इमेजेस होती है। ये अपने इमेजेस को 8K से लेकर 30K के अराउंड सेल करते हैं, जो कि इंडिया में तो नहीं लेकिन बाहर वाले कंट्री में इनकी फोटो ज्यादा सेल होती है। अब आप बोलोगे कि बड़ी-बड़ी मैराथन कंपनियां इनसे ही इमेज क्यों खरीदेगी, तो देखो इसका दो कारण है। पहली बात कि sandeep maheshwari इंडिया में इतनी अपनी पॉपुलैरिटी बढ़ा लिए हैं कि लोग इन पर ज्यादा से ज्यादा लोग ट्रस्ट करने लगे हैं। और दूसरा कारण है, देखो ऐसी एड जो आप टीवी, पोस्टर, बैनर आदि इन सब में देखते होगे वो फोटो एकदम परफेक्ट तरीके से खींचे हुए रहता है, एकदम सही मायने में पोज देकर कलर ग्रेडिंग, लाइटिंग वगैरह को खास ध्यान में रख के ऐसी फोटो क्लिक की जाती है। अब जब कंपनी खुद ऐसी इमेज बनाने लगी तो उनको एक फोटोग्राफर को हायर करना पड़ेगा और स्टूडियो वगैरह भी सेट करना पड़ेगा। इन सब में काफी ज्यादा टाइम लगेगा। इसीलिए बड़े-बड़े कंपनीज ऐसी वेबसाइट पर आकर अपने जरूरत के हिसाब से वो इमेज को परचेस कर लेती है। इससे उनका दो फायदा होता है, पहले कि उनको कॉस्ट कम लगता है और दूसरा कि उनका कीमती समय की बचत होती है। एंड आज imagesbazaar इंडिया के top most largest stock image website बन चुकी है। यहाँ पे 1.5 मिलियन से भी ज्यादा स्टॉक इमेजेस अपलोडेड है। एंड संदीप सर का ये बिजनेस काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल है क्योंकि इसका मार्जिन भी तगड़ा मिलता है। मान लो कि उन्होंने एक फोटो शूट किया जिसका कॉस्ट आया डेढ़ लाख रुपए, सब कैमरा स्टूडियो सब ले देकर डेढ़ लाख का कॉस्ट आ गया और उसी एक सेटअप से वो 50 इमेज क्लिक किए और सबको अपने वेबसाइट पर अपलोड कर दिए। अब उनकी इमेज 8K से लेकर 30K में बिकती है। ये डिपेंड करता है इमेज की साइज पर। अगर आपके पास बड़ी इमेजेस है तब तो उसको आप छोटा कर सकते हो, लेकिन छोटी इमेजेस को जब आप बड़ा करोगे तो वो पिक्सलर ब्लर हो जाएगा, फोटो फटने लगेगी, जो कि बैनर में बिल्कुल भी सेट नहीं करेगा। इसलिए 90% कंपनियां बड़ी इमेज को प्रेफर करती है। तो अब श्योरली कि आप बड़ी इमेज खरीदोगे तो उनको बड़ा अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो इनका एक इमेज का प्राइस तीस हजार है, तो ऐसी दस इमेज भी बिक गई तो इनका प्रॉफिट बन गया तीन लाख का और इनका सेटअप हुआ था डेढ़ लाख रुपया में, यानी डबल ऑफ प्रॉफिट है इस बिजनेस में। और उसी सेटअप से अभी चालीस इमेजेस और बचे हुए हैं जो इनको प्रॉफिट ही प्रॉफिट देगा। यानी इनके बिजनेस में बाकी और सारे बिजनेसेस के अलावा काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल है और इनके कंपनी में कोई इन्वेस्टर भी नहीं है, यानी कि इनका जितना भी प्रॉफिट होगा ये खुद रखेंगे। ये भी एक प्लस पॉइंट है कंपनी का। अब बात करते हैं कि ये youtube channel से अर्निंग क्यों नहीं करते हैं। तो गाइज इसका आंसर भी बड़ा अजीब है। अगर हम बात करें कि अगर ये अपने चैनल को monetize कर दिए, सपोज करो कि अपने चैनल को monetize ऑन कर दिए, तब ये मंथली 40 से 50 लाख रुपए कमा सकते हैं स्पॉन्सरशिप किए बिना, यानी स्पॉन्सर को भूल जाओ, ओनली एडसेंस के थ्रू। लेकिन वो ऐसा नहीं करते हैं। वो इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि देखो संदीप सर का कंटेंट होता है क्या कि जो भी वो मोटिवेशन बात बोलते हैं वो सीधा लोगों को दिमाग पर जोड़ जाती है, यानी कि वो माइंड को स्ट्रोंग बनाती है। अब सोचो कि अगर कोई बंदा उनके मोटिवेशन देख रहा है और बीच में ऐड आ गई, तो पहले वो जो इन्फॉर्मेशन देना चाहते थे, जिस मोटिवेशन में वो बात करके बोलना चाहते थे वीडियो में, उससे पहले ही यूजर का माइंड डाइवर्ट हो गया उस ऐड को देखकर, तो मोटिवेशन तो खत्म हो गया, मतलब मोटिवेशन नाम का चीज तो कुछ रहा ही नहीं। गाइज यही कारण है कि संदीप सर अपने वैल्यूएबल कंटेंट को खराब नहीं करना चाहते हैं। वो अपने पर्सनल ब्रांड के थ्रू अपने बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं, वो लॉन्ग विजन पर काम कर रहे हैं, उनका प्लान काफी बड़ा है। तो दोस्त
तो कभी-कभी कुछ बड़ा करने के लिए छोटा हमको छोड़ना पड़ता है, ये लाइफ में याद रखो।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर कोई सवाल जवाब है तो हमें Instagram पे फॉलो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो।